Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video लेक्चर में एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जो है Class 7 Civics का chapter, last chapter Struggles for Equality. ये जो हमने सफर शुरू किया था Class 7 Civics का, इसमें हमने जितने भी चैप्टर्स पढ़े स्टार्टिंग से लगा के ये जो लास्ट चैप्टर है यहां तक, सारे चैप्टर्स में आपने देखा बहुत सारी स्टोरीज थी, अलग-अलग स्टोरीज अलग-अलग आइडियाज पे बेस्ड थी, ठीक है। सारी कहानियों से हमें एक मॉरल मिल रहा था, और क्या मॉरल मिल रहा था, हर, हर स्टोरी से हमें किसी ना किसी एक प्रॉब्लम को देखने का पर्सपेक्टिव समझ में आया था कि हाँ ये प्रॉब्लम है, इस तरह से सोसाइटी में होती है, लोग ऐसे सफर करते हैं। तो हमने इस चैप्टर में बहुत सारी स्टोरीज पढ़ी, ठीक है। बहुत सारी स्टोरीज में हमने कांता की स्टोरी, अंसारी की स्टोरी, मिलानी की स्टोरी, स्वप्ना की स्टोरी, अमन की स्टोरी, कितनी सारी स्टोरी पढ़ी थी। अब जब ये इतनी सारी स्टोरीज पढ़ी हमने, तो हर स्टोरी ने एक आइडिया दिया आपको। अब देखो मैं आपको ये इन स्टोरीज को रिकॉल क्यों करवा रहा हूं, क्योंकि इसके पीछे कारण है समझना इन सारी चीजों को। अब ये जो हमारा लास्ट चैप्टर है, चैप्टर का नाम देखा Struggles for Equality, तो हमने कहीं ना कहीं देखा कि Civics जब पूरा पढ़ा तो आपने सोसाइटी को देखा, आपने अलग-अलग पब्लिक फैसिलिटीज को देखा, हेल्थ केयर सिस्टम को देखा, सारी चीजों को देखा, आपने मार्केट को देखा, मार्केट कैसे काम करता है, और हर जगह आपने इनइक्वालिटी को ऑब्जर्व किया। अब इनइक्वालिटी है मतलब इक्वालिटी नहीं है, ठीक है। इनइक्वालिटी यानी क्या है कि इक्वालिटी नहीं है। अब इक्वालिटी नहीं है तो ऐसा तो है नहीं कि इक्वालिटी नहीं है तो उसे हम छोड़ देंगे। इक्वालिटी के लिए हम क्या करेंगे, संघर्ष करेंगे। तो अब हम क्या करने वाले हैं, समअप जो करेंगे चीजों को, जो बोलते हैं ना पूरा सब कुछ पैकअप जो करने वाले हैं, वो इस चैप्टर में करने वाले हैं। देखेंगे कि किस तरह से सोसाइटी में इनइक्वालिटीज तो है, लेकिन उन इनइक्वालिटीज को, अ, ऐसा नहीं कि इनइक्वालिटीज ही रियलिटी है ये समझ के हम बैठ जाएं। समस्या तो कब से रही है, प्री हिस्ट्री से देखोगे तो प्रॉब्लम्स तो क्या है, लाइफ का एक इंटीग्रल पार्ट है भाई, ठीक है। हम देखेंगे सोसाइटी में क्या है, रिच और पुअर के बीच में इनइक्वालिटी है, लेकिन आप इसका मतलब ये नहीं कि पुअर्स कैपेबल नहीं है, उन्हें नहीं छोड़ सकते हो आप, ठीक है। हम देखते हैं मार्केट में इनइक्वालिटी है, प्रोड्यूसर्स सफर कर रहे हैं, बीच में मिडिलमैन जो है वो सारा प्रॉफिट उड़ा के ले जा रहे हैं, लेकिन आप प्रोड्यूसर्स को ऐसे, अ, कह सकते हैं कि लॉस में नहीं छोड़ सकते हो। कोऑपरेटिव से एक सोल्यूशन निकल के आ गया। तो हम देखेंगे कि किस तरह से इक्वालिटी के लिए निरंतर लोग संघर्ष करते आए, स्ट्रगल करते आए हैं, और उसकी एक कहानी पढ़ने वाले इस चैप्टर में Tawa Matsya Sangh से जुड़ी हुई जो है, ठीक है, कोऑपरेटिव किस तरह से इक्वालिटी के लिए, अ, अ, फाइट करता है, वो सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। तो एक बेसिक इंट्रोडक्टरी Video है जिसमें मैं आपको चैप्टर की थीम समझाऊंगा। थीम जो, जो थी वो मैंने आपको समझा ही दी है वैसे तो। जैसे हम देखें कि इन सभी लोगों की स्टोरीज का, ये जो सारे लोग थे, कांता की स्टोरी देखी हमने, अंसारी की देखी, ठीक है, अ, मिलानी की देखी, स्वप्ना की देखी, तो इन सारे लोगों की जब हमने स्टोरीज पढ़ी तो इन स्टोरीज में हमें एक जो कॉमन थ्रेड दिखी वो क्या थी, they all had a struggle against, uh, inequality, ठीक है, struggle for, struggle for equality या फिर स्ट्रगल अगेंस्ट इनइक्वालिटी, ठीक है। इन सारे लोगों ने लड़ाइयां लड़ी इनइक्वालिटी के अगेंस्ट में, क्लियर है। अब देखो क्या है, अब how can one fight against inequality, तो एक इंसान लड़ कैसे रखता है इनइक्वालिटी से? अब इनइक्वालिटी देखो, मान लो आपके पड़ोसी से लड़ने की बात हुई तो आप वो दिख रहा है आपको कि ये इंसान है, इसे मारना है, इसे पीटना है, ठीक है। लेकिन अगर आप इनइक्वालिटी की बात करोगे तो इनइक्वालिटी कोई दिखता थोड़ी ना है कि हाँ ये इनइक्वालिटी है, ये जा रही है देखो रोड पे। वो आप, वो तो एक तरह से क्या है, वो आप सोसाइटी में उस तरह से डिवीजन देखते हो, लोगों के बीच में ऊंच नीच देखते हो, वो इनइक्वालिटीज होती है। आप उन्हें कैसे, उससे कैसे लड़ोगे? तो उससे ऐसे लड़ेंगे हम कि जो लोग नीचे हैं, जिनके साथ में डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, हम उनका अपलिफ्टमेंट करेंगे ना। तो वो इनइक्वालिटी से लड़ने की बात आती तो कैसे लड़ सकते हो, ये भी एक सवाल है। क्लियर है? People have to come together to fight against inequalities and for issues of justice. तो इनइक्वालिटी को खत्म करना है अगर, तो लोगों को साथ में आना होगा इनइक्वालिटी को खत्म करने के लिए। संगठन में शक्ति होती है, ये चीज समझ के रखना। जब तक आप संगठित हैं, ठीक है, आप सभी लोग साथ में हैं, तो क्या होगा कि आपकी पावर बढ़ जाएगी। आपने वो वाली कहानी सुनी है, बचपन में एक लकड़ी टूट जाती थी, ठीक है, फिर वो बुजुर्ग अपने सारे बेटों को बुलाता है और उनको सारी लकड़ियां एक साथ तोड़ने के लिए देता है, कोई नहीं तोड़ पाता है। तो उसी तरह से क्या है कि जब तक आप यूनाइटेड हो तब तक क्या हो, आप पावरफुल हो। उसी आइडिया के साथ में क्या है कि अगर इनइक्वालिटीज हैं, नो डाउट इनइक्वालिटीज हैं, आप नकार नहीं सकते हकीकत को, लेकिन उन इनइक्वालिटीज को खत्म करने के लिए हमें क्या करना होगा, यूनाइटेड होना होगा। क्लियर है? तो अब एग्जाम्पल्स अगर देखें तो एग्जाम्पल्स जैसे अगर हम देखें तो इसमें एग्जाम्पल्स क्या क्या है कि कोऑपरेटिव्स, कोऑपरेटिव्स जैसे आपने कांता की स्टोरी देखी थी तो वहां पे भी क्या है, कांता ये देखती है कि पॉलिटिकल राइट तो मिल गए, ठीक है, वो और उसके जो जैन साहब थे तो सभी लोग एक ही लाइन में लगे थे वोट डालने के लिए। लेकिन जब बात आती है किस चीज की, ये स्टार्टिंग चैप्टर्स देखो, पूरा Civics पढ़ लिया हमने, स्टार्टिंग चैप्टर्स की कहानियों में है। तो अब क्या होता है कि वो कांता क्या देखती है, क्या ऑब्जर्व करती है कि वहां पे पॉलिटिकल इक्वालिटी तो मिल गई उन्हें, लेकिन रियल सेंस में क्या है कि वो बीमार होती है तो उसे लाइन में खड़े होना पड़ता है सरकारी हॉस्पिटल की, लेकिन जैन साहब को ऐसा नहीं करना पड़ता है, उनके पास पैसे हैं। मिलाने की कहानी देखोगे तो यहाँ पे इनइक्वालिटी कैसे देखने को मिल रही है कि उसके साथ में डिस्क्रिमिनेशन ऐसा होता है कि डोमेस्टिक वर्कर है, घर पे भी काम करो, ठीक है, बाहर भी जाके काम करो डोमेस्टिक वर्कर की तरह, फिर भी सोसाइटी क्या करती है उसमें और मेल में, मतलब एक फीमेल में और एक मेल में डिस्क्रिमिनेशन करती है। तो ये सारी क्या है, इनइक्वालिटीज हैं और इनसे लड़ना है। तो हमने जैसे देखा पिछले चैप्टर में देखा था हमने कि पिछले चैप्टर में क्या हुआ था कि वीवर्स भी इसी तरह से सफर करते थे, लेकिन वीवर्स ने जब कोऑपरेटिव्स बनाया तो वो संगठित हो गए, शक्ति बन गई उनके पास, ठीक है। अब देखो क्या है, यहां पे अगर हम देखें तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तो हमें इक्वालिटी देता है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन इक्वालिटी कैसे देता है, power over the ballot box, मतलब आप हर हर इंसान जो है, जो अडल्ट है, चाहे उसके पास पैसा हो या ना हो, चाहे वो दिखने में सुंदर हो या ना हो, ठीक है, चाहे वो पढ़ा लिखा हो चाहे वो अनपढ़ हो, जैसा भी है, हर इंसान इक्वल है कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से। क्यों? क्योंकि हर इंसान के पास में पावर है, power over ballot box. Ballot box क्या होता है, तो जिसमें आप पहले वोट देते थे ना, बैलेट बॉक्स में पहले वोटिंग होती थी, तो यहाँ पे मतलब ये तो लिखने का एक तरीका हो गया, ऐसे समझ लो पावर ओवर बैलेट बॉक्स मतलब आपके पास पॉलिटिकल राइट होते कि आप वोट दे सकते हैं। कांता की कहानी में आपने देखा था, ठीक है। तो ये क्या है, ये थ्योरी में बहुत अच्छा लगता है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हर इंसान को इक्वली ट्रीट करता है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी क्या है कि बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं। क्लियर है? तो There are many challenges. Ground reality ये है कि आपने कॉन्स्टिट्यूशन वाइज तो सब इंसान को इक्वालिटी दे दी, लेकिन जिसके पास पैसा नहीं है तो वो पैदल पैदल वोट डालने जाएगा बहुत दूर अपने घर से, जिसके पास पैसा है तो वो कार से जाएगा, जिसके पास और पैसा है तो वो हेलीकॉप्टर से जाएगा। तो ये यहाँ पे इनइक्वालिटी यहीं देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में इक्वालिटी मिल जाएगी, लेकिन चैलेंजेस हैं वहां पे, बहुत सारी इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है, ठीक। Relate with the story of Kanta, Hakim Sheikh and Aman, ठीक। अब जैसे अगर आप देखेंगे तो कांता की स्टोरी मैंने आपको बताई कि वो जो सबसे स्टार्टिंग चैप्टर्स में है तो वहां पे क्या है, वोटिंग राइट में कांता फील करती है। हाकिम शेख की हमने देखा कि रिलीजियस ग्राउंड पे उसे क्या करना पड़ता है, डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ता है, ठीक है। डिस्क्रिमिनेशन यहाँ रिलीजियस ग्राउंड से पहले क्या है कि हेल्थ केयर की बात आती है कि वो ट्रेन में से गिर जाते हैं, पश्चिम बंगाल मजदूर संघ, ध्यान आया कुछ, तो ये भी हमने चैप्टर टू में पढ़ा था हकीम शेख के बारे में। तो इस तरह से क्या है कि इनकी कांता की स्टोरी, हकीम शेख, अमन की स्टोरी, तो अमन और अमन का फ्रेंड रहता है एक, ठीक है, रंजीत नाम है शायद उसका। तो रंजीत क्या है, प्राइवेट हॉस्पिटल में चले जाता है, अमन नहीं जा पाता है। तो हम देखेंगे कि आपने कॉन्स्टिट्यूशनल में मतलब कॉन्स्टिट्यूशनली तो क्या कर दिया, सबको इक्वालिटी दे दी, लेकिन हेल्थ वाले फ्रंट पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे लोग अनइक्वल महसूस करते हैं, ठीक है। जिसके पास पैसा है वो अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज अफोर्ड कर पाता है, जिसके पास नहीं है, जैसे अमन के पास नहीं था, हकीम शेख के पास नहीं था, तो उन्हें समस्याओं का सामना करना पड़ा। कांता की भी बेटी बीमार होती तो क्या करना पड़ता उसको, जो जैन साहब थे उनसे एडवांस पैसे लेना पड़े, ठीक है। तो यहाँ पे इनइक्वालिटी आती है। फिर इनइक्वालिटी देखें तो inequalities in the market, Swapna पिछले चैप्टर में पढ़ के आए हो आप, स्वप्ना के साथ किस तरह का डिस्क्रिमिनेशन हुआ, तो हमने देखा कि स्वप्ना कॉटन ग्रो करती है लेकिन वो सही कीमत नहीं ले पाती है, तो मार्केट भी इनइक्वल है, ठीक है, मार्केट में भी इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है। Poverty and problem related to it, तो जैसे मिलानी की कहानी देखोगे आप, तो मिलानी क्यों दूसरों के घर में काम करने जाती है, क्योंकि उसके पास में पैसा नहीं है ना, अब पेट पालना है, पापी पेट का सवाल है, तो उसे काम करने जाना पड़ेगा, क्लियर। तो इस तरह से poverty and problem related to it तो मिलानी के केस में हमने देखा। फिर क्या है, inequalities on the basis of religion and caste, religion and caste, तो अंसारी, वाल्मीकि, तो आपने ये कहानियां देखी थी कि किस तरह से अंसारी जो हैं तो वो रेंट पे घर ढूंढते हैं तो उन्हें घर नहीं मिलता है। वाल्मीकि को किस तरह से स्कूल में क्या करना पड़ा था, स्कूल में डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ा था। तो inequalities on the basis of religion, caste exist करती है। इनइक्वालिटीज ड्यू टू जेंडर, अब आप अगर देखोगे तो विमेन चेंज the world में मैंने आपको बताया किस तरह से विमेन जो है इनइक्वालिटीज को सफर करती आई है। हमने देखा कि उन्होंने संघर्ष भी किया, लेकिन इनइक्वालिटीज तो एग्जिस्ट करती है जेंडर के बीच में, मेल को सुपीरियर माना जाता है, फीमेल को इंफीरियर माना जाता है, ठीक है। तो अब ये जो सारी चीजें बताई मैंने आपको, तो ये क्या है, देखो इसको समअप करते हैं जरा दो सेकंड में कि कॉन्स्टिट्यूशन आपको इक्वालिटी दे रहा है, लेकिन उन इक्वालिटी में बहुत सारे चैलेंजेस है। क्यों? कि मार्केट के बेसिस पे लोग अनइक्वल हैं, इकोनॉमिक टर्म्स में पॉवर्टी के हिसाब से लोग अनइक्वल हैं, बात की जाए रिलीजन, कास्ट, ठीक है, जेंडर, इन सारी चीजों पे सोसाइटी बहुत ज्यादा इनइक्वालिटीज से भरी हुई है। तो अब क्या है, अब सवाल ये आता है कि अगर इन सारी चीजों से हमें ओवरकम करना है, ठीक है, तो this highlights the question in struggle for equality, ठीक है। तो अब क्या होता है, तो तब सवाल उठता है, तब इस चैप्टर को पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी बन जाता है कि क्यों हमें स्ट्रगल करना चाहिए इक्वालिटी के लिए, या फिर क्यों हमें स्ट्रगल करना चाहिए अगेंस्ट इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी को खत्म होना क्यों जरूरी है, वही सारी चीजें पढ़ेंगे। मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन दे दिया है चैप्टर का। अब चैप्टर में आगे क्या क्या है तो Tawa Matsya Sangh की कहानी और उससे जुड़ी हुई कुछ चीजें पढ़ने वाले हैं कि कैसे इक्वालिटी को स्टैब्लिश किया जा सकता है। Fine, so this was all about this chapter. यहाँ पे आपने जो Video लेक्चर देखा ये Civics का देखा आपने, ठीक है। इसी पर uh, इसी तरह से अगर आपको हिस्ट्री पढ़ना है, ज्योग्राफी पढ़ना है, Class 7th छोड़ो, class fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, nine, tenth, eleven, twelfth, जिस भी क्लास में हो आप, जब तक भी पढ़ोगे हमेशा के लिए आपके साथ Magnet Brains है। और सबसे मजेदार चीज क्या है कि ये सारे कोर्सेस जो Video लेक्चर्स है, ये Video lectures free of cost available है। तो आपको क्या करना है, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताना है और खुद भी पढ़ना है, अपना सिलेबस कंप्लीट कीजिए। फाइन, नेक्स्ट Video लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस Video में हम पढ़ेंगे Struggles for Equality. अब आप कहेंगे यही तो चैप्टर है। जी हाँ, चैप्टर भी और यही आपका एक टॉपिक भी है। पिछले Video में मैंने आपको बेसिक इंट्रोडक्शन बताया था, चैप्टर की थीम क्या है, चैप्टर किस बारे में, उस चीज के बारे में मैंने आपको बता दिया था। अब देखिए, अब उसके बाद में जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है बुक में वो क्या है, वो नेक्स्ट टॉपिक है Struggles for Equality. अब टॉपिक लिखा है तो कुछ तो होगा उसमें। जी हाँ, क्या है, वही सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं इस Video लेक्चर में। अब हमने इनइक्वालिटी अगर देखी, इनइक्वालिटी को अगर समझे, हम बात करें इनइक्वालिटी के ऊपर, तो इनइक्वालिटी कितने सारे सेंस में प्रेजेंट है, ठीक है, कितनी ज्यादा इनइक्वालिटीज हैं। मैंने आपको पिछले Video में बताया जेंडर के बेसिस पे, रिलीजन, कास्ट, इकोनॉमिकल स्टेटस, ठीक है, मतलब किसका इकोनॉमिक स्टेटस क्या है, कोई अमीर है कोई गरीब है, तो उनके बीच में इनइक्वालिटीज हैं, ये हो गया। उसके बाद में आप देखोगे हेल्थ फैसिलिटीज जो अवेलेबल है, तो उस बेसिस पे भी इनइक्वालिटीज है। और जब हमने पूरा Civics पढ़ा, ये लास्ट चैप्टर है, तो पूरा जो Civics पढ़ा है तो पूरे Civics में हमने क्या देखा कि तरह तरह से इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है, तरह तरह से इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है, और उनकी स्टोरीज समझी हमने। कितने ही सारे केसेस देखे, कांता, ठीक है, अंसारीस, हाकिम शेख, अमन, इन सब की कहानियों से, स्वप्ना, तो सबकी कहानियों से हमने ये देखा कि इनइक्वालिटी तो भैया हमारी सोसाइटी की रूट्स में बसी हुई है, ठीक है। अब लेकिन मैंने आपको जो बताया, देखो वही सारी चीजें अगर देखा जाए तो कि इनइक्वालिटी है तो हम ऐसे सोच के थोड़ी ना बैठ जाएँगे कि अब क्या कर सकते हैं, इनइक्वालिटी है, बारिश हो रही है तो हम ऐसे तो नहीं कि घर से बाहर ही नहीं निकलेंगे, छाता खोलो और निकल जाओ। तो वैसे इनइक्वालिटी अगर इनइक्वालिटीज हैं तो उन इनइक्वालिटीज के अगेंस्ट में आप मोर्चा खोलो और इक्वालिटी पा जाओ, ठीक, वही चीज है। देखो क्या है, तो example of the people who fought against it, तो इनइक्वालिटीज तो है और रहेंगी, but we do have some examples of the personalities, groups, आप इंडिविजुअल कह लो या फिर ऑर्गेनाइजेशन कह लो, हमने ऐसे चीजों, हमने ऐसे इंस्टीट्यूशंस को देखा है जिन्होंने क्या किया है, जिन्होंने इनइक्वालिटीज के अगेंस्ट में जाके आवाज उठाई है। चलो एक सिंपल सा सवाल, विनर कौन होता है, who is a winner, ठीक है, तो the one who defeats all the odds is a winner, ठीक है, जो हर विपरीत परिस्थिति को हरा दे वो बाजीगर जीत, या फिर कह सकते हैं वो विनर कहलाएगा, वो जीतने वाला कहलाएगा, ठीक है। वही चीज यहाँ पे होती कि इनइक्वालिटीज तो है, अब जो इनइक्वालिटीज को खत्म करके इक्वालिटी स्टैब्लिश करने की कोशिश करे वो क्या कहलाएगा, वो सोसाइटी में उसकी रिस्पेक्ट की जाएगी, सोसाइटी में उसे विनर कंसीडर किया जाएगा, उसे माना जाएगा कि हाँ इसने कुछ अचीव किया है। क्लियर है? तो अब जैसे हम देखें कि example of people who fought against it, तो जो लोग इनइक्वालिटी के अगेंस्ट में लड़ेंगे उन्हें क्या जीता हुआ माना जाएगा। They may be well respected because they treat all persons with dignity. अब जो इंसान, जैसे एक एग्जांपल देते हैं महात्मा गांधी थे, ठीक है, तो महात्मा गांधी ने क्या किया कि सोसाइटी में इनइक्वालिटीज थी, हमने देखा कि क्या हिंदू मुस्लिम के बीच में डिवाइड था, upper caste Hindus lower caste Hindus के बीच में डिवाइड था। महात्मा गांधी की लोग रिस्पेक्ट क्यों करते हैं, सोचो ना, क्योंकि वो जो एक ऐसे लीडर थे जिनके प्रिंसिपल्स कहीं ना कहीं इतने मजबूत थे कि जिन्होंने इक्वालिटी को स्टैब्लिश किया। तो यहाँ पे they may be well respected because they treat all persons with dignity, उन्होंने हर इंसान को डिग्निटी के साथ ट्रीट किया। अब जब उन्होंने इस तरह से हर इंसान को डिग्निटी के साथ ट्रीट किया है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं हम कहते हैं कि इक्वालिटी स्टैब्लिश हो गई। फाइन। अब देखो क्या है, दे मे बी इंडिविजुअल्स और ग्रुप। अब क्या होता है, ये चीज भी समझने वाली है कि ये जो लोग इनइक्वालिटी के अगेंस्ट में लड़ रहे हैं, तो जरूरी नहीं कि जैसे महात्मा गांधी का मैंने आपको एग्जांपल दिया तो वो इंडिविजुअल थे, लेकिन कभी-कभी लोग ग्रुप में आते हैं, संगठित होते हैं। जैसे पिछले वीडियो में बताया कि इनइक्वालिटीज हैं तो उनसे अगर लड़ना है तो लड़ने के लिए हमें एक साथ एकजुट होना पड़ेगा, ठीक है, तो यूनाइट होते हैं। तो दे मे बी इंडिविजुअल और ग्रुप्स, तो इनइक्वालिटीज से लड़ने वाले लोग इंडिविजुअल्स भी हो सकते हैं, वो ग्रुप्स में भी लड़ सकते हैं। Clear? One such example is of Tawa Matsya Sangh. Tawa Matsya Sangh क्या है? देखो तवा क्या है, तवा डैम है एक मध्य प्रदेश में। मत्स्य मतलब मछली, ठीक है, मछली होती है ना, मछली जल की रानी, तो वो। और संघ मतलब क्या होता है, संघ मतलब होता है ग्रुप, ठीक है, यूनियन, उसे संघ कहते हैं। तो तवा डैम पे जो मछली पकड़ने वाले थे उनका जो ग्रुप था वो एक ग्रुप है जिसने क्या किया, जिसने ये करके दिखाया, मतलब इनइक्वालिटीज थी, उन इनइक्वालिटीज को चैलेंज किया, they struggled against the inequalities, ठीक है, और इसीलिए क्या हो गया, ये रिस्पेक्टेबल हो गया ये ग्रुप। इसे हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, हम कॉम्प्रिहेंसिवली तवा मत्स्य संघ क्या था, उसने क्या किया, किस तरह से उसने अपने साथ जो इनइक्वालिटीज थी उनको इक्वालिटीज में कन्वर्ट करा, वो सारी कहानी पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आगे क्या है, further there are, further there are many struggles such as of, such as those among beedi workers, ठीक है, fisher folk, agricultural labourers, slum dwellers, and each group is struggling for justice. ये तो एक एग्जाम्पल है, ये ट्रेलर है, ठीक है, तवा मत्स्य संघ जो हम पढ़ेंगे। तो इसी तरह से इनइक्वालिटीज सोसाइटी में है, और उन इनइक्वालिटीज से लड़ने के लिए बहुत सारे ग्रुप है, ठीक है। स्लम ड्वेलर्स एक साथ आ जाते हैं, एग्रीकल्चरल लेबर्स एक साथ आ जाते हैं। जब वो देखते हैं कि लेबर्स के साथ गलत हो रहा है तो न्याय तो चाहिए, अब अकेला एक अकेला थक जाएगा, साथ ही मिलकर हाथ बताना, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, एक आदमी कब तक संघर्ष करेगा, तो उन्होंने एक टीम बनाई, ठीक है। टीम बनाने के बाद में क्या करते हैं, वो और अपनी स्ट्रगल तो को, को तेजी से लॉन्च कर देते हैं। जैसे हमने देखा भैया इनइक्वालिटीज है, जिसके पास पैसा है बड़ी से बड़ी कोचिंग में चले जाएगा, पैसा देके क्या कर लेगा, अच्छा एजुकेशन पा लेगा। लेकिन जो पैसा नहीं दे सकता है, पढ़ना तो सभी को ना, पढ़ना अच्छा ये बताओ कि किसने कह दिया कि सिर्फ पैसे वाला इंसान ही पढ़ सकता है। अब जिसे पढ़ना है तो उसके लिए या मतलब कुछ ऐसा अरेंजमेंट किया जाए कि जहां पे वो पढ़ सके बिना किसी पैसों की चिंता के। तो एक अकेला दिगराज सर क्या कर सकते थे बताओ, तो एक टीम बनती है, ठीक है, एक टीम बनती है जिसमें दूसरे भी सब्जेक्ट्स होते हैं, क्लियर है। दूसरे सब्जेक्ट्स के अलावा एक बैकएंड पे टीम काम करती है जो आपके सारा कंटेंट रेडी करना, ठीक है, आपके कमेंट्स का रिप्लाई करना, आप ऑप्टिमाइज रखना चीजों को, यूट्यूब पे काम करना, और ऐसे करके एक टीम बनती है Magnet Brains की। और हम क्या करते हैं, स्ट्रगल करते हैं अगेंस्ट इनइक्वालिटीज की, नहीं सिर्फ जिसके पास पैसा है वही ना पढ़े, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, क्लियर है। तो एक एग्जाम्पल नहीं, एग्जाम्पल बहुत सारे हैं। आप क्या करो, जब भी पढ़ते हो तो अपने आजू बाजू चीजों को रिलेट करा करो, पढ़ने में बहुत मजा आएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपने क्या किया, आपने स्ट्रगल किया अगेंस्ट इनइक्वालिटीज। तो struggle against inequalities, struggling for justice, ये चीजें नई नहीं है। इसमें आपको, आप इंडिविजुअल्स को भी देख सकते हैं, ग्रुप्स को भी देख सकते हैं, और ये सारे लोग क्या करते हैं मिलकर कहीं ना कहीं इक्वालिटी को स्टैब्लिश करने की कोशिश करते हैं। अगर आप बात करते हो किस चीज की, यूनाइटेड नेशंस की, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में गोल नंबर टेन जो है वो क्या है, रिड्यूस्ड इनइक्वालिटीज। यूनाइटेड नेशंस भी इस चीज की बात करता है कि हमें समाज में से जो इनइक्वालिटीज है उन्हें खत्म करना है। कैसे करना है, सबके अपने अपने अलग अलग तरीके हो सकते हैं। आया समझ में ये सारा सब कुछ। तो ये जो टॉपिक था मैंने आपको टॉपिक समझाया। अभी बचा क्या हमारा Tawa Matsya Sangh, ये क्या है, ये सारी चीजें जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है उसमें कॉम्प्रिहेंसिवली हम पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट Video लेक्चर में सारी चीजों को डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। कैसे इसने अपने आप को संगठित किया, किस तरह से इसने किसके अगेंस्ट में मोर्चा खोला, कहां इन्होंने इक्वालिटी को स्टैब्लिश किया, सारी चीजें क्लियर है। ये Video लेक्चर आपने Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे देखा है, जहां पे इसी तरह से और दूसरी क्लासेस के भी सभी video lectures free of cost available है। वेबसाइट पे जा सकते हैं आप और यहाँ Video लेक्चर भी देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में सारे Video लेक्चर्स आपको अरेंज फॉर्मेट में मिल जाएंगे। नेक्स्ट Video लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस Video में हम पढ़ेंगे Tawa Matsya Sangh के बारे में। Tawa Matsya Sangh के बारे में पढ़ने वाले हैं। उससे पहले समझते हैं कि क्यों पढ़ने वाले हैं। पिछले Video में मैंने आपको बताया जो हमारा Chapter है Struggles for Equality, तो इस Chapter में आ, आ, किस तरह से हमने देखा कि लोग जो है इनइक्वालिटी के अगेंस्ट में या फिर इक्वालिटी के लिए लड़ते हैं। अब लड़े हैं तो कुछ एग्जाम्पल्स होंगे आपके पास में जिन लोगों ने स्ट्रगल किया, संघर्ष किया।
तो कुछ एग्जाम्पल्स में से एक एग्जाम्पल जो आपकी बुक में दिया है जिसे हम पढ़ने वाले हैं, तो वो फिशरमैन्स का एक जो ग्रुप था जो Tawa Matsya Sangh के नाम से जाना जाता था, उसका संघर्ष, उसका स्ट्रगल देखने वाले हैं हम इस वीडियो लेक्चर में, और समझेंगे कि कैसे उन्होंने अपने साथ जो इनइक्वालिटीज हो रही थी उसके अगेंस्ट में आवाज उठाई और जीत भी हासिल की। फाइन। अब देखो इंपॉर्टेंट चीज क्या है यहाँ पे, यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज है कि आप पहले कंसेप्ट समझो कि कंसेप्ट है क्या पूरा। क्या होता है डैम, जानते हो आप डैम क्या होता है? अब आप बोलोगे हाँ डैम तो पता है सर, पानी भरते हैं जिसमें बहुत सारा, ठीक है। आप भरते हो क्या पानी? नहीं, पानी अपने आप भरता है। कैसे समझाते हैं? तो एक रिवर है मान लो, ठीक है, ये एक रिवर है। अब आपने क्या किया, रिवर पे आप अगर एक स्पिलवे कंस्ट्रक्शन कर देते हो, जैसे यहाँ पे देखो तो ये जो आपको दिख रहा है ना, इसके पीछे क्या थी, रिवर थी, ये आगे भी पूरा रिवर का ही रास्ता था। अब आपने इस तरह से क्या कर दिया, एक बड़ा सा स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट कर दिया, ठीक है, कंस्ट्रक्ट कर दिया। अब स्ट्रक्चर जब आप एक ऐसा इस तरह से कंस्ट्रक्ट करते हो तो अब जो जैसे एक एग्जांपल कर देते कि ये रिवर है एक, ठीक है, अब एक ये रिवर है, फ्लो होते जा रही है, तो रिवर का पूरा रास्ता इस तरह से। अब ये जो यहाँ आ, आ, मतलब ये रिवर का रास्ता है, तो आगे क्या करते हो आप, आगे इस तरह से एक बैरियर कंस्ट्रक्ट कर देते हो, ठीक है। ये आपने क्या कर दिया, स्पिलवे, जो पूरा का पूरा कंस्ट्रक्शन दिख रहा है आपको, ये आपने कंस्ट्रक्ट कर दिया। तो वो रिवर जो है, तो रिवर का रास्ता आपने ब्लॉक कर दिया, तो पीछे क्या होने लगेगा, पीछे वाला जो एरिया है पूरा, तो इसके अंदर पानी पानी जो होने लगेगा, तो क्या एक एम्पाउंडमेंट क्रिएट हो जाएगा, एक गड्ढा बन जाएगा ना। अब तो पहले वो ऐसा रास्ता था तो रास्ते के थ्रू पानी बह के निकल जाता था, नदी अपने रास्ते में होते हुए चले जाती थी। अब वो क्या है, जो एम्पाउंडमेंट क्रिएट किया तो उसके अंदर पानी भरने लगेगा। क्लियर है? तो उसी तरह से ये डैम होता है, डैम के पीछे ये जो रिवर थी, ठीक है, मान लो ये डैम के पीछे रिवर थी, अब ये रिवर क्या हो जाएगी, अभी रिवर पूरा का पूरा एक एम्पाउंडमेंट बना लेगी, ठीक है, क्योंकि रिवर का पानी रुक गया है। अब पूरा ये जो आपको दिख रहा है पानी बहते हुए, तो ये डैम के गेट खुले हुए हैं, जब गेट खोल देते हो आप तो बहुत सारा पानी आगे गश कर जाता है, ठीक है। बाकी उसके पीछे ऐसा जो एक इंपाउंडमेंट बनता है बड़ा सा, उसके अंदर पानी पूरा भरा रहता है, एकदम डमाडम पानी, क्लियर। तो बहुत सारा पानी भरा हुआ रहता है। अब देखो आप बोलोगे कितना अच्छा, कितनी अच्छी बात है, हमारे पास बहुत सारा पानी स्टोर हो गया, ताली बजाओ। लेकिन देखो क्या होता है, हर चीज के पॉजिटिव नेगेटिव दोनों होते हैं। यहां पे जब पानी भरता है तो वो डैम जो है वो डैम डिस्प्लेसमेंट का कारण बनते हैं। डैम डिस्प्लेसमेंट ऑफ पीपल नहीं, प्रॉब्लम नहीं पीपल, ठीक है। तो यहां पे क्या हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट ऑफ पीपल देखने को मिलेगा। डिस्प्लेसमेंट ऑफ पीपल क्यों? क्योंकि देखो पहले नदी थी, ये नदी यहां से बहते हुए जाती थी, चले जाती थी। अब नदी पे आपने डैम बना दिया, अब नदी का एम्पाउंडमेंट बहुत बड़ा बन गया, तो यहां जो लोग रह रहे थे, ठीक है, दूर दूर रह रहे थे, नदी के बैंक पे रह रहे थे मान लो, तो वो लोगों को अब यहां से क्या होना पड़ेगा, वो लोगों को यहां से डिस्प्लेस होना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अब यहाँ पे पूरा सब कुछ डूब जाएगा ना, यहाँ पे पानी भर जाएगा पूरा, तो ये नदी ने तो अपना रास्ता क्या कर दिया, अब छोड़ दिया, तो पानी तो पूरे में भरा रहेगा। तो ये जो लोग, जिन लोगों के घर थे उन्हें अब डिस्प्लेस होना पड़ेगा। तो डैम के साथ ये प्रॉब्लम है कि डैम के कारण डिस्प्लेसमेंट होता है, ठीक है।
तो जैसे तवा डैम का हमने एग्जांपल देखा, this problems became quite widespread in our country these days. और अब जैसे जैसे डेवलपमेंट हो रहा देश में, तो डेवलपमेंट के लिए आप डैम बनाओगे, डैम बनाओगे, डिस्प्लेसमेंट होना तय है, ठीक है। Therefore people usually come into organisations to fight against this. तो अब क्या होता है कि मान लो यहाँ पे जितने भी तवा डैम पे, और तवा डैम कहाँ है तो होशंगाबाद में, ठीक है, बैतूल होशंगाबाद पे, जैसे ये इंडिया है, पूरा पूरा इंडिया हमारा है, ठीक है, यहाँ पे तो ये इंडिया है, इंडिया में मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में जैसे आप देखोगे होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट है, बैतूल डिस्ट्रिक्ट है, तो बॉर्डरिंग एरियाज पे क्या है, होशंगाबाद में तवा डैम है ये, ठीक। तो अब क्या होता है कि जब ये प्रॉब्लम्स निकल के आई हमारे सामने कि हाँ इस तरह, इसका, इस तरह से डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो लोगों ने डिस्प्लेसमेंट के अगेंस्ट में भी और डिस्प्लेसमेंट के बाद में जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं उनके लिए ऑर्गेनाइजेशंस बनाना स्टार्ट कर दी, जो उनके साथ में अनजस्ट हो रहा था, ठीक है, आ, उनके साथ में मान लो किसी प्रकार की इनइक्वालिटीज हो रही थी, तो उन इनइक्वालिटीज के लिए, आ, के अगेंस्ट में लड़ने के लिए उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन बनाई। क्लियर। तो Tawa Matsya Sangh क्या है? A federation of fisher workers cooperatives, ठीक है। कोऑपरेटिव मैंने आपको बताया था पिछले चैप्टर में, कोऑपरेटिव मतलब सारे लोग जब एक साथ आके काम करने लगते हैं, जो जो मान लो सप्लायर्स हैं, जो जो वर्कर्स हैं, तो वही लोग सारे लोग मिल जाते हैं जब एक साथ एक, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं, तो वो कोऑपरेटिव बनती है। तो अब यहाँ पे क्या होता है, federation of fisher workers cooperative Tawa Matsya Sangh बना, ठीक। अभी जो Tawa Matsya Sangh बना तो it is an organisation fighting for the rights of the displaced forest dwellers of the Satpura forest in Madhya Pradesh. अब क्या होता है कि मध्य प्रदेश के जो सतपुड़ा फॉरेस्ट है, सतपुड़ा फॉरेस्ट मतलब वो जो पूरी की पूरी रेंज है, माउंटेन रेंज है, ठीक है, तो वहां पे जो जंगल है मध्य प्रदेश में, तो अब क्या होता है कि वहां पे कुछ लोगों ने मिलकर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई, एक organisation fighting for the rights of displaced forest dwellers of Satpura forest in Madhya Pradesh. Clear है? ये बनाया इन्होंने एक, आ, मतलब एक अपना पूरा ग्रुप बनाया। अब यहाँ पे आप बोलोगे तवा क्या है, तो मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं, तवा नदी का नाम है, कहाँ है वो भी बताऊंगा। और आप जैसे मैंने आपको ये भी बताया था कि Tawa Matsya Sangh के लोग लड़ रहे हैं, तो अब क्यों लड़ रहे हैं ये तो बताओ। आपने इनइक्वालिटी तो बोल दिया, तो किस तरह की इनइक्वालिटी, सारी चीजें बताएंगे, बस पेशेंस रखना थोड़ा सा, ठीक है। तो अब देखो क्या है तवा, क्या है, river originating in Mahadev hills of Chhindwara district. Chhindwara district जो है मध्य प्रदेश का, वहां पे महादेव हिल्स में रिवर ओरिजिनेट होती है तवा रिवर, बहते हुए जाती थी Tawa flows through Betul before joining the Narmada in Hoshangabad, और ये नर्मदा रिवर में जाके ज्वाइन कर लेती है। नर्मदा रिवर मध्य प्रदेश की लाइफलाइन एक तरह से, ठीक है। तो नर्मदा रिवर में आके ज्वाइन कर लेती है तवा रिवर, और तवा रिवर पे यहीं पे क्या होता है, होशंगाबाद में तवा रिवर पे डैम कंस्ट्रक्ट किया गया, हरसूद वगैरह जो पहले शहर हुआ करते थे वहां पे। क्लियर है? तो एक डैम बनाया गया, तो उसका नाम तवा रिवर पे बनाया, इसलिए तवा डैम हो गया। क्लियर है? कंस्ट्रक्शन ऑफ डैम 1958-78 तक कंस्ट्रक्शन चला। अब क्या होता है, ये जो डैम बना है, इस डैम को भी अपोज किया लोगों ने, ठीक है। अपोज करने वाली एक ऑर्गेनाइजेशन जो थी तो Tawa Matsya Sangh खुद थी। क्लियर? अब देखो क्यों अपोज किया गया ये समझो। तो अपोजिशन के कारण मैंने आपको यहां पे बताया, ये डिस्प्लेसमेंट ऑफ पीपल। जब लोगों को डिस्प्लेस किया गया तो लोगों ने आवाज उठाई कि यार हमारे, आपने तो डैम बना दिया, पानी स्टोर कर लिया, लेकिन हम तो डूब गए, ठीक है, हमारा घर बार जमीन जायदाद जो भी थी सब डूब गई। तो इस तरह से लोगों ने अपोज किया। और ये दिखती बात है कि जब जब कंस्ट्रक्शन होता है लोग अपोज करते हैं। गवर्नमेंट अपने एंड पे क्या करती है, रिहेबिलिटेशन करती है, उन्हें कहीं और स्थापित करने की कोशिश करती है, उन्हें कंपनसेशन देती है। लेकिन दिखती बात है कि आप एक पूरी बनी जमी हुई गृहस्थी को आप किसी को उठा के कहीं और छोड़ दे रहे हैं, तो ये गलत है। Clear. Some displaced people settled around the reservoir. अब क्या होता है, देखो कुछ लोगों ने सोचा जैसा मत्स्य संघ है जो फिशरमैन, मतलब आ, मैं आपको इस चीज के बारे में बेटर इंसाइट इसलिए बता सकता हूं क्योंकि I belong to this area, ठीक है। तो क्या होता है कि ये जो एरिया था पूरा, जो तवा मत्स्य संघ जहां पे ऑर्गेनाइजेशन थी, तो यहाँ पे अधिकतर केवट कम्युनिटी के लोग ज्यादा थे, ठीक है। जब आ, आ, कह सकते हैं कि आ, पूरा का पूरा डिस्प्लेसमेंट हो रहा था तो बहुत सारे लोग थे, क्योंकि तवा रिवर में क्या होती थी, आ, मछली पकड़ी जाती थी, बहुत सारी मछुआरों का एक कम्युनिटी जो है केवट कम्युनिटी, तो वो बहुत सारे लोग रहते थे। तो उन लोगों ने क्या सोचा कि यार कहाँ जाएंगे हम, तवा रिवर पे हमारी लाइवलीहुड चलती थी, तो उन्होंने बोला कि चलो डैम बन जाने दो, डैम बनने के बाद में हम डैम के आजू बाजू सेटल हो जाएंगे, ठीक है। तो पहले नदी में मछली पकड़ते थे, अब डैम पे मछली पकड़ेंगे, मछली तो पकड़ना है, क्लियर है। तो सम डिस्प्लेस्ड पीपल, जिन लोगों को मान लो जैसे नदी थी, नदी के यहां रहते थे, तो अब यहां से तो उन्हें हटना पड़ा, क्यों? क्योंकि इतना पूरा रिजर्वायर बन गया, तो उन्होंने बोला हम यहां सेटल हो जाएंगे, ठीक है। तो बहुत सारे डिस्प्लेस्ड पीपल जो हैं तो वो क्या होने लगे, यहां सेटल होने लगे, तो settled around the reservoir, clear. अब देखो क्यों ये यहां पे सेटल हुए, तो to earn a livelihood through fishing, क्योंकि पहले भी मछली पकड़ के काम चलता था, आज भी मछली पकड़ेंगे और अपना जीवन यापन करेंगे, इस हिसाब से लोग वहां सेटल हो गए, ठीक है। अब आप बोलोगे ऑल गुड, चलो नदी से उनका घर बार टूटा, लेकिन अब वो वापस सेटल हो गए, रिजर्वायर के पास मछली पकड़ रहे हैं, राजी खुशी अपना जिएंगे, आनंद मंगल, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। ऑल गुड यहां पे जो हम बोल रहे हैं ना, तो ऑल गुड नहीं है। क्यों? क्योंकि देयर वर मेनी प्रॉब्लम्स। क्या? तो in 1994 the government gave the rights for fishing in the Tawa reservoir to private contractor. Government ने क्या कर दिया यहाँ पे, खेल कर दिया इन लोगों के साथ में कि 1994 में गवर्नमेंट ने जो तवा रिजर्वायर बना था ना, मतलब तवा डैम के बाद में जैसे आपने तवा डैम बना दिया ये, और तवा डैम के पीछे जो पूरा रिजर्वायर बना था, तो इस रिजर्वायर के अंदर मछली पकड़ने के राइट्स जो थे वो किसी प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को दे दिए। अब जब प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को राइट्स मिले तो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स ने इन फिशरमैन को जाने से मना बोल दिया, ठीक है। जो कम्युनिटी हमने देखा, आपको बताया, जो रिजर्वायर के अराउंड सेटल हो गई थी, उन कम्युनिटी के लोगों को बोल दिया कि आप मछली पकड़ने नहीं जा सकते हो। क्यों? क्योंकि अब हमारे को कॉन्ट्रैक्ट मिला, हम मछली पकड़ेंगे, हम पैसा कमाएंगे, तुम्हें क्यों मछली पकड़ने दें। तो local people lost their employment, local people जो थे, जो आजू बाजू बैठे थे रिजर्वायर के, उनका एम्प्लॉयमेंट छिन गया, ठीक है। Threats from contractors to leave, अब जो कॉन्ट्रैक्टर्स थे उन्हें डराने धमकाने लगे, बोल दिया कि अब तुम यहां नहीं रह सकते हो, जाओ यहां से। क्यों? क्योंकि यहां से मछली अब हम पकड़ेंगे। तो अब क्या होने लगा, therefore the villagers stood united to set up an organisation to protect their interest, to protect their rights, ठीक है। तो ये तवा मत्स्य संघ था, तो यहां पे लोग अब सक्रिय हुए, उन्होंने बोला कि नहीं भैया लड़ना तो पड़ेगा, अगर नहीं लड़ेंगे तो ये तो हमारी एम्प्लॉयमेंट, हमारी रोजी रोटी चलेगी, क्लियर। अब क्या होता है, तो what does the Tawa Matsya do then, ठीक है। अब क्या होता है, तो तवा मत्स्य जो था, तो they organized rallies and chakka jams. चक्का जाम समझते हैं, रोड ब्लॉक कर देना, कि रोड पे बैठ जाते धरना लेके। जैसे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे ये एक तरह से रैलीज निकल रही है, ठीक है। मेन विमेन सारे लोगों ने पार्टिसिपेट किया, क्योंकि यहाँ पे अब रोटी का सवाल आ गया था, पेट का सवाल आ गया था। तो Tawa Matsya Sangh organise rallies and chakka jam road blockades demanding their rights to continue fishing for their livelihood. उन्होंने और क्यों किया है रैलीज, प्रोटेस्ट वगैरह सब कुछ, ताकि उनका जो उनका जो जीने का जरिया है मछली पकड़ना, तो उन्हें मछली पकड़ने की आजादी मिल जाए। प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स उनका गला दबा रहे थे, ठीक है। अब क्या होता है, गवर्नमेंट ने क्या रिएक्ट किया, तो गवर्नमेंट ने भी देखा भैया प्रेशर बन रहा है, ठीक है, people are struggling against the inequalities. Government को दिख रहा था कि कहीं ना कहीं हमने गलत किया है, तो गवर्नमेंट क्या करती है, government created a committee to assess the issue. Government ने देखा कि जाओ देखो जरा मुद्दा क्या है, कितने फिशरमैन की रोजी रोटी छिन गई है, क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, ठीक है। The committee recommended that fishing rights be granted to villagers for their livelihood. तो कमेटी जो बनाई गई थी, कमेटी ने भी ये रिकमेंडेशन दिया कि आप क्या कर दो, फिशिंग राइट्स जो है वो इन्हें ही दे दो, ठीक है। मतलब कि विलेजर्स को ही फिशिंग राइट्स होना चाहिए, प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स तो चलो पैसा कमा लेंगे, लेकिन विलेजर्स कहां से पैसा कमाएंगे, उनकी तो रोजी रोटी यहां से आ रही थी, क्लियर है। तो इस तरह से क्या होता है, the government decided to give fishing rights to the reservoir, rights for the reservoir on January second 1997। तो लगभग लगभग uh, जैसे आप देखो 94 से 97, 5 6 7, 3 साल तक का संघर्ष चला। उसके बाद में सेकेंड जनवरी को क्या होता है, people from 33 villages of Tawa started the new year with the first catch. तो उन्होंने नया साल कैसे बनाया, मछली पकड़ के बनाया, ठीक है, फर्स्ट कैच के साथ में। फर्स्ट कैच मतलब पहले बार मछली पकड़ने निकले वो लोग, क्लियर है। तो आप ये पूरी कहानी जो मैंने आपको बताई, हैप्पी एंडिंग होगी, ठीक है, ताली वाली बजा लो बढ़िया कि हाँ, मतलब यहाँ पे जो स्टोरी थी ना, तो अधिकतर स्टोरीज में हम इंडियन सोसाइटी में उस तरह से चीजों को देखते आए, महसूस करते आए बचपन से। मूवीज बनती थी तो मूवी भी चलेगी तो लास्ट में हैप्पी एंडिंग होना जरूरी है, ठीक है। हैप्पी एंडिंग होती है तो एक सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन मिलता है कि हाँ भैया मूवी देखने का सार, मतलब जो मूवी देखने का जो मकसद था वो पूरा हो गया बस। तो उसी तरह से क्या होता है, तवा मत्स्य संघ के लोग भी संघर्ष करते हैं, उनका संघर्ष सफल होता है, उन्हें वापस राइट्स मिल जाते हैं रिजर्वायर पे मछली पकड़ने के, क्लियर है। तो तवा मत्स्य संघ ये जो एक कोऑपरेटिव बनाया है इन्होंने, ठीक है, एक साथ दो संगठित हुए हैं, ये यूनाइटेड हुए हैं, ठीक है, और इनकी इसी यूनिटी ने इन्हें प्रॉस्पेरिटी दी, मछली पकड़ने के जब अधिकार वापस मिले, कहीं ना कहीं जो इनके साथ इनइक्वालिटी हुई थी उस इनइक्वालिटी के अगेंस्ट में इन्होंने क्या किया, संघर्ष किया, लड़ाई लड़ी, ठीक है, स्ट्रगल किया, तब जाके उन्हें क्या मिल पाई, इक्वालिटी मिल पाई। तो जो चैप्टर का टाइटल है स्ट्रगल फॉर इक्वालिटी, अब समझ में आया कि किस तरह से आपको इक्वालिटी चाहिए तो आपको स्ट्रगल करना ही पड़ेगा, बिना कुछ किए कुछ नहीं मिलता। Fine, so this was all about this topic, I hope you enjoyed it. इसी के साथ हमारा यह टॉपिक कंप्लीट होता है, चैप्टर का मेजर पार्ट ये था। अब लास्ट टॉपिक जो बताया Indian constitution and living document, उसे हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। जिस प्रकार से आपने ये चैप्टर, इस टॉपिक को Magnet Brains पे देखा है, पढ़ा है, समझा है, तो उसी तरह से Civics के अलावा भी, जैसे Civics के अलावा आप क्या देखोगे, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, ये तो सोशल का हो गया, लेकिन साइंस, मैथ्स, हिंदी, इंग्लिश, सारी चीजें आपके सारे कंप्लीट सिलेबस सब कुछ Magnet Brains पे अवेलेबल है। आपको क्या करना है, बस यूट्यूब खोलना है, मैग्नेट जो टॉपिक है, जो चैप्टर है उसका नाम डालना है, Magnet Brains डालना है, स्पेस देने के बाद में आपके सामने वीडियो हाजिर है, ठीक है। तो आप उसे पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। सारी चीजों पे सबसे मजेदार बात कि ये सारा सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। क्या देना है आपको इसके बदले में? इसके बदले में आपको हमारे, हमें सहयोग देना है। कैसे?
तो अपने जूनियर्स को, सीनियर्स को बताओ कि हाँ Magnet Brains पे आप सारी चीजें पढ़ सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं, आपको बस शेयर करना है। Fine, so this was all about, uh, this topic. Next video lecture में अगला टॉपिक पढ़ने वाले हैं, यहां तक चीजें क्लियर हैं। Uh, अगले टॉपिक के लिए stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. Class 7th Civics का लास्ट वीडियो लेक्चर। जी हाँ, जो हमारा चैप्टर है Struggles for Equality, तो इस चैप्टर में जो लास्ट टॉपिक है आपका the Indian Constitution as a living document, इस टॉपिक को हम इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। और ये जो टॉपिक है ये आपके इस चैप्टर का भी लास्ट टॉपिक है और क्लास 7th जो है आपकी Civics जो है उसका भी लास्ट टॉपिक है। अब देखिए, अगर आप टॉपिक को देखते हो तो बड़ा शानदार टॉपिक है। क्या लिखा है? The Indian Constitution as a living document. ठीक है, क्या कॉन्स्टिट्यूशन भी एक इंसान की तरह जिंदा है? जी हाँ, कॉन्स्टिट्यूशन जिंदा है। ठीक है, अब आप बोलोगे कैसे जिंदा है, क्या उसके पास आधार कार्ड है? ठीक है, तो सारी चीजें हम क्या करते हैं आपको बताएंगे किस तरह से ये, मतलब ये जो स्टेटमेंट लिखा है यहाँ पे, तो स्टेटमेंट क्या कहना चाह रहा है वो मैं आपको समझाता हूं। अगर हम बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन की, तो कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रिंसिपल है, recognition of equality among all. ठीक है, तो this principle is widely accepted in our constitution कि हाँ, हम हर इंसान को इक्वली ट्रीट करेंगे, चाहे वो किसी भी जेंडर से हो, चाहे उसका इकोनॉमिक स्टेटस कुछ भी हो, चाहे उस, आ, वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, हम सबको इक्वली ट्रीट कर रहे हैं। ठीक है, तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या करता है, रिकॉग्नाइज करता है इक्वालिटी को। फाइन, यहां तक चीजें समझ में आई। लेकिन जो आपने पूरी क्लास Civics में पढ़ा तो उसमें आपने क्या देखा कि देश में इनइक्वालिटीज कितनी है। हेल्थ कंडीशन में देखोगे तो अमीर और गरीब के बीच में बहुत ज्यादा जो हेल्थ फैसिलिटीज वो एंजॉय कर रहे हैं उसमें डिफरेंशिएशन देखने को मिल जाएगा आपको, इनइक्वालिटी देखने को मिल जाएगी। वही चीज आप मेल फीमेल में देखते हो, इनइक्वालिटी देखने को मिल जाएगी। वही चीज आप अगर आगे देखते हो किसमें, तो मार्केट में इनइक्वालिटीज हैं। ठीक है, मार्केट में कैसे इनइक्वालिटीज हैं, तो आ, स्वप्ना जैसे जो प्रोड्यूसर्स वगैरह है उन लोगों के साथ में एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। तो इनइक्वालिटीज तो एकदम क्या है कि जड़ों में है सोसाइटी की। लेकिन अब क्या होता है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन इक्वालिटी को रिकॉग्नाइज करता है, समानता को, और ये जो असमानता है, इनइक्वालिटीज है, तो लोग क्या करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की ढाल बनाते हैं। फिर वो कॉन्स्टिट्यूशन को ऐसे आगे लेके चलेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन जब इक्वालिटी बोल रहा है तो कोई हमें अनइक्वल कैसे मान सकता है, हमारे साथ इनइक्वालिटी कैसे हो सकती है। ठीक है, तो therefore all the movements and struggles for equality in India continuously refer to the Indian Constitution to make their point about equality and justice for all. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्या, कि जब कॉन्स्टिट्यूशन ने इक्वालिटी देके रखी है और अगर कहीं पे इनइक्वालिटी होती है तो फिर हमारे देश में जितने भी स्ट्रगल्स होंगे उस इक्वालिटी के लिए, तो वो स्ट्रगल्स के लिए फाउंडेशन क्या होगी, उन स्ट्रगल्स के लिए आधार क्या होगा, किन बेसिस पे आप बोलोगे कि ये गलत है, तो आप वहां पे किसका इस्तेमाल करेंगे, आप वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन का इस्तेमाल करेंगे।
अपनी बात को रखने के लिए। आप अपनी बात रखोगे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से कि कॉन्स्टिट्यूशन जब इक्वालिटी दे रहा है तो आप इनइक्वालिटी को कैसे प्रमोट कर सकते हो, आया ना समझ में? ये चीज रहती है। तो इस सेंस में हम क्या कहते हैं, इस सेंस में जैसे Tawa Matsya Sangh में लोगों ने आवाज उठाई, तो उन्होंने आवाज क्यों उठाई होगी? क्योंकि उन्हें पता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में इस तरह से आप किसी की रोजी रोटी नहीं छीन सकते हो। राइट टू लाइफ में राइट टू लाइवलीहुड भी आता है, ठीक है। आपने हमें जीने का अधिकार दे दिया, लेकिन उस जीने के लिए हमें क्या कमाना भी पड़ेगा ना। ऐसा थोड़ी ना कि जीने का अधिकार दे दिया सिर्फ तो हम जिंदा रह जाएंगे, उसके लिए हमें कमाने तो दो, आप हमारे कमाने का अधिकार तो छीन ले रहे हो, क्लियर ना। तो वही चीज कॉन्स्टिट्यूशन एक लिविंग डॉक्यूमेंट की तरह है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन एक जिंदा इंस-, जैसे आप रहता है ना कि एक फैमिली में क्या है कि दादाजी ने बोल दिया है तो दादाजी ने बोल दिया तो फिर सामने कोई क्या बोलेगा, क्योंकि दादाजी का क्या है, रुतबा है उतना परिवार में। तो उसी तरह से क्या होता है कि यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन एक लिविंग डॉक्यूमेंट की तरह है कि कॉन्स्टिट्यूशन में जब लिखा है तो आप फिर कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट कैसे जा सकते हो, बुरा लग जाएगा कॉन्स्टिट्यूशन को, ठीक है। तो some, uh, something that has real meaning in our life, तो इसको लिविंग डॉक्यूमेंट इसलिए कहा जाता है क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन हमारी लाइफ में फर्क पड़ता है कॉन्स्टिट्यूशन से। कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा है उस चीज से हमारे जीवन में फर्क पड़ता है। अगर कॉन्स्टिट्यूशन में इक्वालिटी नहीं होती तो हम कैसे, अ, इनइक्वालिटी के अगेंस्ट में आवाज उठा पाते हैं। तो इस सेंस में से एक लिविंग, लिविंग डॉक्यूमेंट की तरह, अ, रिकॉग्नाइज किया गया है ना समझ में। यहाँ पे जो टॉपिक है Indian constitution as a living document, क्योंकि उसके अंदर जो जो लिखा है वो सारा सब कुछ हमारे जीवन में क्या करता है, लागू होता है। वो हमारे, अ, हमारे जीने को क्या करता है, गाइड करता है कि how we are living in the country, ठीक है, that is being guided by the constitution. Fine. अब देखो क्या है, in democracy, in democracy there is continuous expansion of equality. अब अगर इक्वालिटी की डेफिनेशन क्या होती है आपसे पूछा जाए, अब बताओ इक्वालिटी की, अ, डेफिनेशन क्या होती है, तो आप कहेंगे इक्वालिटी मतलब सभी लोग इक्वल रहें। अब सभी लोग इक्वल कैसे रहें, तो अभी के लिए आप कह देंगे कि सभी के पास पैसा इक्वल हो, लेकिन सभी की सेल्फ रिस्पेक्ट भी होना चाहिए, चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब हो, ठीक है। सबके पास एक जैसा पैसा हो सकता है, लेकिन, आ, सोसाइटी में किसी एक को ज्यादा रिस्पेक्ट मिल रही है, किसी, आ, किसी दूसरे को कम मिल रही है, या फिर किसी की आप डिग्निटी हर्ट कर रहे हो तो वो भी इनइक्वालिटी है। आ, पैसा तो आपने दे दिया सारे मेल्स को, फीमेल के पास नहीं है तो ये भी इनइक्वालिटी हो गई, ठीक है। तो ये जो इक्वालिटी की बात करते हैं ना, तो in democracy there is continuous expansion of equality. Equality की जो डेफिनेशन है वो हमेशा बढ़ती रहती है। आज आपके लिए इक्वल वोटिंग राइट्स मायने रखते होंगे, कल आपके लिए इक्वल वेजेस, परसों आपके लिए इक्वल, अ, फ्रीडम ऑफ ओपिनियन की मतलब जितना एक मेल बोल सकता है उतना ही एक फीमेल भी बोल सके। तो इस तरह से क्या है कि जो डेफिनेशन है इक्वालिटी की वो कंटिन्यूसली क्या करती रहती है, एक्सपैंड करती रहती है, बढ़ती रहती है, इवॉल्व होती रहती है, ठीक है। तो अब देखो ये जो कंक्लूजन है ना बुक का, वो यहीं पे समाया हुआ है। क्या कि आपने इक्वालिटी देखी पूरे बुक में तो बोलोगे कितनी तो इनइक्वालिटी थी, तो जो इनइक्वालिटी देखी ना वही चैलेंजेस थे। हमने इक्वालिटी की बात करी लेकिन हमने बुक में चैलेंजेस देखे इक्वालिटी के सामने। चैलेंजेस कैसे देखे, तो आपने चैलेंजेस देखा लोगों के इकोनॉमिक कंडीशन में, मतलब जो शुरू से चैप्टर पढ़े वहां से देख लो, पॉलिटिकल राइट्स तो इक्वल मिल गए लेकिन पैसे नहीं होने के कारण वो दूसरी फैसिलिटी जैसे एजुकेशन हेल्थ नहीं ले पाते हैं। तो आप तो इक्वालिटी दे रहे हो लेकिन there are challenges. Market में सपना जैसे लोगों के क्या बोलते थे, मार्केट बोलते हैं कि सबके लिए ओपन है, फ्री है, लेकिन रियलिटी क्या होती है वहां पे इनइक्वालिटीज देखने को मिलती है। तो इक्वालिटी होती है, इक्वालिटी में हजारों चैलेंजेस होते हैं। मान रहे हो चीज को, इक्वालिटी होगी लेकिन इक्वालिटी के सामने कितने सारे चैलेंजेस हैं। तो हमने जैसे देखा कि किसी को डोमेस्टिक वर्कर की तरह काम करना पड़ता है, क्यों? क्योंकि उसके पास पैसे नहीं है ना। तो इक्वालिटी है, इक्वालिटी में कंटिन्यूस चैलेंजेस है और ये चैलेंजेस का इंपैक्ट ये होता है कि सोसाइटी में कोई सफर करता है, कोई इंजॉय करता है। ठीक है, स्वप्ना जो थी तो स्वप्ना को सही कीमत नहीं मिल पाई, ट्रेडर ने बैठे बैठे प्रॉफिट कमा लिया। तो कोई सफर करता है, कोई इंजॉय करता है। इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन ये है कि हमें लोगों तक रिसोर्सेस पहुंचाने होंगे। जैसे हमने देखा कोऑपरेटिव जब बनाए तो सबके पास में क्या है, प्रॉफिट बढ़ गया, लोगों के पास रिसोर्सेज, लोगों को एम्पावर करना होगा, उन्हें अवेयर करवाना होगा, तब जाके क्या होगा कि कॉन्स्टिट्यूशन के जो बेसिक आइडियाज है, जो फंडामेंटल्स है, वो सक्सेसफुली क्या कर पाएंगे हम सोसाइटी में स्टैब्लिश कर पाएंगे। So this was all about the chapter the Indian constitution and the living document. इस टॉपिक में हमने ये सारा सब कुछ पढ़ा। इसी के साथ हमारा क्लास 7 Civics जो है पूरी तरह से कंप्लीट होता है। अब आप सोचेंगे एनसीईआरटी सॉल्यूशन, तो इस चैप्टर में एनसीईआरटी क्वेश्चंस ही नहीं है, ठीक है। तो ये एक तरह से कंक्लूसिव चैप्टर ही था, आपको समझना है, लेकिन स्कूल में फिर भी क्या है, Tawa Matsya Sangh वाले टॉपिक पे क्वेश्चंस बन सकते हैं, पूछ सकते हैं आपके स्कूल में, टीचर्स आपको वो लिखवाएंगे। क्लियर है? तो ये सारा सब कुछ हमने इस चैप्टर में पढ़ा, ठीक है। इस चैप्टर में इसी के साथ साथ में क्लास 7 की Civics की जर्नी भी बड़ी क्या रही है, इंटरेस्टिंग रही, आपने बहुत सारी नई चीजें सीखी है। क्लास 8 में भी Civics में आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं। All the best for your exams, अच्छे से पढ़ना है, आप सारी चीजें आपके पास में हैं और अपने फ्रेंड्स के साथ में, जूनियर सीनियर के साथ में शेयर करना है, Magnet Brains के बारे में आपको बताना है, ठीक है। सारी चीजें कंप्लीट होती है। आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है Magnet Brains के साथ में, ये भी कमेंट सेक्शन में आपको बताना है। Fine, thank you, thank you very much, stay connected, keep learning.